जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है मेरे नए वीडियो कंटेंट में। दोस्तों, ये एक मीडिया रिपोर्ट है जी न्यूज़ हिंदी की तरफ से। सेवन्थ पे कमीशन के रिगार्डिंग ये न्यूज़ है। इसमें लिखा है, केंद्रीय कर्मचारियों को तगड़ा झटका। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों को तगड़ा झटका का मतलब आप समझ समझ ही सकते हैं। केंद्रीय कर्मचारियों को जहां पर उनके एंटाइटलमेंट को रोक दिया जाता है, वो उनके लिए एक बड़ा तगड़ा झटका होता है। यहाँ कौन से तगड़े झटके की बात कही वो आप खुद देख सकते हैं। 18 महीने के DA arrear पर एक नया अपडेट आया है। उस अपडेट के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सरकार ने क्या बात कही है वो सब इस न्यूज़ में हम देखेंगे। देखते हैं कि न्यूज़ की माध्यम से सरकार एम्प्लॉयज़ को क्या कहना चाहती है। Seventh pay commission latest news है। केंद्रीय कर्मचारियों को तगड़ा झटका लग सकता है अगर आप भी पिछले 18 महीनों से लटके पैसे 18 मंथ DA arrear का इंतजार कर रहे हैं तो आपको बता दें कि सरकार ने इस पर बड़ी जानकारी दी है। और बड़ी जानकारी क्या हो सकती है आप सब जानते हैं। चलिए उस जानकारी को जान लेते हैं। 18 महीने के अटके DA arrear का फैसला नहीं, गवर्नमेंट ने क्लियर कर दिया है। दरअसल 18 महीने के DA arrear को अभी फिलहाल एजेंडे में शामिल नहीं किया गया है, जिससे साफ है कि इस पर अभी सरकार किसी तरह के फैसले के हक में नहीं है। सरकार के जनवरी 2020 से लेकर जून 2021 तक के एरियर के भुगतान के फैसले 18 मंथ DA arrear update को अभी रोक दिया है। सरकार की ओर से जारी किए गए इस बयान से कर्मचारियों को बड़ा झटका लगा है, लेकिन दूसरी तरफ होली के अवसर पर सरकार DA में इजाफा कर कर्मचारियों को बड़ी खुशखबरी दे सकती है। वित्त मंत्री ने कुछ बातें इसके रिगार्डिंग कही हैं। गौरतलब है कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कुछ दिन पहले बयान जारी कर जानकारी दी थी। कोरोना महामारी की वजह से इन कर्मचारियों के महंगाई भत्ते को रोका गया था, जिससे सरकार उस पैसे से गरीबों और ज़रूरतमंदों की मदद कर सके। कि सरकार के जो कर्मचारी हैं क्या वो बेचारे ज़रूरतमंद नहीं है? ज़रूरतमंद तो वो भी हैं। मैं तो कहता हूँ बहुत सारा तबका उनमें से ऐसा है जो बेचारा उस नौकरी को पाकर रोटियाँ खा रहा है, अदरवाइज़ वो भी गरीबी रेखा में थे। महामारी के दौरान सरकारी मंत्रियों, सांसदों की सैलरी में भी कटौती की गई थी। इसके साथ ही केंद्रीय कर्मचारियों की सैलरी में किसी भी तरह की कटौती नहीं की गई और ना ही DA में कटौती की गई। पूरे साल और DA और उनकी सैलरी का भुगतान किया गया। 2 लाख से ज़्यादा मिलेगा एरियर यदि दिया जाता, क्योंकि एरियर का भरोसा नहीं, तो इसको जानना मेरे हिसाब से कोई ज़रूरी नहीं है। आप लोग देखना चाहो तो पॉज करके वीडियो देख सकते हो, ये आपके सामने है। कितना बनेगा DA arrear वो भी कोई डिस्कशन वाली बात नहीं है, क्योंकि जब DA arrear आएगा तब वो लिस्ट आपको अपडेट कर दी जाएगी और जितना बनेगा आपके सामने होगा। बाकी आप ये न्यूज़ खुद पढ़ सकते हैं। तो ये एक न्यूज़ थी। कुल मिला के आपको ये जानना चाहिए। मैं आपको ये वीडियो कंक्लूड करना चाहूँगा कि सेवन्थ पे कमीशन डेस्क से ये न्यूज़ है। केंद्रीय कर्मचारियों को 18 महीने के DA arrear की आस रखनी चाहिए।
लेकिन कब मिलेगा या मिलने वाला है ये सोचना छोड़ देना चाहिए। मेरा मानना है 18 महीने का DA arrear एक एजेंडा पॉइंट होगा। हो सकता है कि 2024 में सरकार इसको एक ऐसे एलिमेंट की जगह इस्तेमाल करे जबकि आपकी वोटिंग की गवर्नमेंट को ज़रूरत हो, तो ये DA arrear शायद उस समय आपको दिया जा सके। बट और जितने भी न्यूज़ DA arrear के संबंध में चल रही हैं ऑल आर फेक। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ अपना सही चैनल चुनें और सही न्यूज़ देखें। That's all for this video. जय हिंद।